हेलो वेलकम टू योर निव डारक्षन जी हाँ आज 31 मार्च 2022 को सबसे बड़ी यहाँ पर खुसखबरी आ चुकी है और इस खुसखबरी के साथ यहाँ पर बेसिस इच्छा विभाग की तरफ से जो विज्यपती है वो आधिकारिक तोर पर जारी कर दी गई है जी हाँ क्योंक उसके बाद अंतिम दौर में यहाँ पर वेसिस इच्छा विभाग की तरफ से जो विज्यपती है वो जारी करते हुए छात्रों से आवरदन मांग लिए गए 29 मार्च 2020 को इस विज्यपती को जारी किया गया है विभिन समाचार पत्रों में कार्याले सची उत्तरप्रदेश बेसिस इच्छा परिशत प्रयाग राज की तरफ से विज्यपती जारी की गई है जापर बताया गया है कि माननी उचनियाला इलहाबाद में योजित जो की अमिस सेखर बरतवाज बनाम उत्तरप्रदेश सरकार 149-2021 के अनुपालन में जो यह वेवसाइड है इस वेवसाइड पर दिनांख 24-2022 नहीं कि 2 अपरेल से आप दोपहर से 4 अपरेल 2022 तक आउनलाइन आवेदन आमंत्रित की जा रहे हैं जिसके जो दिसा निर्देश हैं वो आप इस आधिकारिक वेवसाइड पर देख पाएंगे यह जो मामला है यह 8500 सिच्छक भरती काहिच यहां 8500 सिच्छक भरती में एक बार पुना से यहां पर दो तारिक से चार तारिक के बीच में इस वेवक्साइट से आउनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। यह आवेदन जो मांगे गए हैं वो उच्ठ नियाला इलहाबात की आधेश्ट के आधार पर मांगे गए हैं। और प्रताफ सिंग भगेल सर की तरफ से जग्यप्ति को जारे किया गया है आप देख सकते हैं यहाँ पर मामला यह है कि जब 68500 सिच्छक भरती पूर्ण होई थी तो दो चैनलिस्ट में पूर्ण भाई थी जिसमें से जो सेकंड चैनलिस्ट पूर्ण भाई थी उसमें जो छा जलते उन्हीं सिच्छकों से यह आविदन मांगे गए हैं और उनको अब मन्चहा यहां पर जिलावंटित किया जाएगा